नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम के बारे में। तो जब गर्दन में पेन होता है और वो shoulder या arm या फोरआर्म या fingers तक जाता है तो इसे सर्वाइकल रेडिकुलर पेन या CERVICAL RADICULOPATHY कहते हैं। तो इसमें एक साइड पे पेन होता है, numbness होता है, टिंगलिंग होता है और ये हाथ में जा सकता है, एंटीरियर चेस्ट में जा सकता है, पीछे स्कैपुला के ऊपर जा सकता है, कभी-कभी weakness और numbness करता है हाथों में। तो कभी-कभी ये पेन एंटीरियरली चेस्ट में जाता है और अगर पेशेंट एल्डरली एज का है तो डर जाता है कि हार्ट अटैक है कि नहीं। कई बार पेशेंट्स कार्डियोलॉजिस्ट के पास भी जाते हैं, कार्डियक एंजाइम्स, ईसीजी वगैरह कराते हैं, नॉर्मल होता है और फिर एक्सरे करने पे पता चलता है कि सर्वाइकल वर्टिब्रे में आर्थराइटिस की चेंजेस या एजिंग या डिजेनरेटिव चेंजेस है, जिसके कारण नर्व में कंप्रेशन है और ये रेफर्ड पेन होता है, या चेस्ट में या अपर बैक में या हाथ में fingers तक भी जा सकता है। तो इवैल्यूएशन कैसे करते हैं? जब पेशेंट आता है तो हम नेक मूवमेंट्स देखते हैं, किस मूवमेंट में पेशेंट को पेन होता है। कई पेशेंट्स को फ्लेक्शन में पेन होता है या नेक आगे करने में, कई पेशेंट्स को नेक घुमाने में पेन होता है, कई पेशेंट्स को नेक एक्सटेंशन में पेन होता है। और जब पेन होता है तो symptoms रेकर होते हैं, जैसे कि शूटिंग पेन जहाँ पहले हो रहा था, जो वो डिस्क्राइब करते हैं। तो एक स्पर्लिंग टेस्ट भी डिस्क्राइब किया गया है, जहाँ पेशेंट के पीछे आप खड़े रहते हो, नेक को एक्सटेंड या पीछे की तरफ करते हो, थोड़ा सा रोटेट करते हो और डाउनवर्ड प्रेशर देते हो हेड पे, तो वो जो पेन पेशेंट एक्सप्लेन कर रहा था वो रिपीट होती है। और ये 92% सेंसिटिव टेस्ट है, बट स्पेसिफिक बहुत ज़्यादा है, 95%, बट इससे डायग्नोसिस कंफर्म हो जाता है फटाफट। तो क्लिनिकल इवैल्यूएशन में हम न्यूरोलॉजी भी देखते हैं, कहीं fingers में numbness वगैरह तो नहीं है। अगर लास्ट टू fingers में numbness है, रिंग और लिटिल फिंगर में, तो C eight nerve root compression होता है। अगर मिडिल फिंगर में numbness है तो C seven nerve root compression होता है। और अगर थंब या इंडेक्स फिंगर में है तो C six nerve root compression हो सकता है।
फिर हम मसल पावर देखते हैं तो कौन सा नर्व रूट कंप्रेस्ड है ये हमें मसल टेस्टिंग में भी पता चलता है। जैसे कि अगर C five nerve root compressed है तो आपको डेल्टॉइड मसल जो हाथ को ऊपर करता है ये वीक होगा और बाइसेप्स भी थोड़ा वीक हो सकता है। सी सिक्स नर्व रूट अगर कंप्रेस्ड है तो बाइसेप weakness होती है और रिस्ट एक्सटेंशन की weakness हो सकती है। सी सेवन नर्व रूट अगर कंप्रेस्ड है तो ट्राइसेप्स weakness हो सकती है, रिस्ट फ्लेक्सर्स और फिंगर एक्सटेंसर्स की weakness हो सकती है। सी एट नर्व रूट अगर कंप्रेस्ड है तो dermatome medial hand and forearm involve हो सकता है जहाँ numbness, पिंस और नीडल हो सकती है और फिंगर फ्लेक्सर्स वीक हो जाते हैं। T one nerve root compression में आपको इंटरऑसाई की weakness मिलेगी, हैंड की जो मसल्स है उसकी, और डर्माटोम जो इन्वॉल्व होता है वो medial side of the upper arm. तो intrinsic muscles of the hand mainly involve होती है इसमें। फिर हम एक्सरेज करते हैं। एक्सरे में देखते हैं कि चेंजेस क्या है सर्वाइकल की। नॉर्मली सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस दिखता है, मसल स्पैज्म दिखता है। नॉर्मल एक्सरे में सर्वाइकल स्पाइन में एक जेंटल कर्व होता है। जब मसल स्पैज्म होता है तो स्पाइन स्ट्रेट हो जाती है। कई केसेस में जो सर्वाइकल स्पाइन का कर्व है वो उल्टा हो जाता है, जैसे कि टेक्स्ट नेक पेशेंट्स में देखा गया है। या तो हैंड में weakness है तो फिर एमआरआई करते हैं देखने के लिए कि एग्जैक्ट नर्व कंप्रेशन कहाँ है और कितनी सिवियर है। तो इसमें ज़्यादा करके तो 90% पेशेंट्स फिजियोथेरेपी, मेडिकेशन, रेस्ट और सर्वाइकल कॉलर वगैरह लगा के काफ़ी ठीक हो जाते हैं। 10 टू 12% पेशेंट्स में कभी-कभी हमें सर्जरी करनी पड़ती है, लेकिन सर्वाइकल स्पाइन में सर्जरी लास्ट रिसोर्ट होता है। इसके पहले हम सर्वाइकल एपिड्यूरल इंजेक्शंस ट्राई कर सकते हैं और कंजर्वेटिव treatment काफ़ी देर तक करना चाहिए, अनलेस सीवियर नर्व कंप्रेशन है जिससे सेंसेशन या मसल पावर पेशेंट का जा रहा है। तो epidemiology क्या होती है इसकी? इंसिडेंस होता है 107 पर 1 लाख पेशेंट्स इन मेन और 63 पर 1 लाख इन विमेन एनुअली। पीक एज क्या होता है इसका? 50 टू 54 इयर्स में ज़्यादा देखा गया है। रिस्क फैक्टर्स वाइट रेस में देखा गया है, सिगरेट स्मोकर्स में देखा गया है, थोड़े एथलीट्स जिनकी नेक हाइपर एक्सटेंशन में रहती है, जैसे कि रेस के जॉकीज़, इनमें भी देखा गया है, वेट लिफ्टर्स में देखा गया है, या जो ज़्यादा डेस्क जॉब करते हैं और कंप्यूटर पे काफ़ी घंटे बैठते हैं, इन्हों इनमें भी देखा गया है। तो आज का एपिसोड यहीं ख़त्म होता है। अगले एपिसोड में हम ईटियोलॉजी, पैथोफिजियोलॉजी के बारे में बात करेंगे। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो लाइक बटन दबाइए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर करिए। Thank you.